जय हिंद साथियों, स्वागत है MK Sir inspiration के एक और बेहतर वीडियो में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बहुत ही सिंपल तरीके से letter लिखना सीखेंगे और आज के बाद कोई भी letter हो आपको परेशान नहीं कर सकता है और आप बोर्ड एग्जाम में सबसे पहले letter वाला क्वेश्चन करके आएंगे। गौर से देखिए इस क्वेश्चन को, मासूम सा दिखने वाला क्वेश्चन बच्चों को परेशान करके रख देता है, लेकिन इस बात की मैं गारंटी लेता हूं कि आज के बाद कोई भी letter आए आप एग्जाम में सबसे पहले इसे ही फोड़कर आएंगे, है ना। चलिए यहां से हम देख लेते हैं आपका जो विषय होगा ज्यादातर दोस्तों पॉल्यूशन पर आता है या फिर letter देगा ज्यादातर water supply या फिर इलेक्ट्रिक सप्लाई के लिए या फिर ज्यादातर क्या फ्लड वगैरह या फिर मोबाइल फोन्स के उपयोग दुरुपयोग, इन्हीं पर पूरा घूम घुमा के letter आपके एग्जाम में पूछा जाता है। तो चलिए बहुत ही सिंपल तरीके से इस क्वेश्चन को हम समझ लेते हैं। आपका जो letter होगा क्वेश्चन वो क्या कह रहा है कि write a letter to editor a newspaper about frequent breakdown of water supply in your locality. गौर से समझिएगा, आपने कुछ भी नहीं पढ़ा, बस इसे समझ लेना, कोई भी letter आप लिख देंगे और 10 नंबर आपके पक्के हो गए हैं। चलिए क्वेश्चन कह क्या रहा है, write a letter, एक पत्र लिखिए, to editor, editor यानी संपादक, किसके, ऑफ ए newspaper, किसी क्या है, अखबार पत्र, है ना। क्या करना है कि आपको किसी अखबार के संपादक के लिए एक पत्र लिखना है अबाउट यानी के बारे में, फ्रीक्वेंट ब्रेकडाउन, फ्रीक्वेंट का मतलब बारंबार, बार बार, है ना, breakdown of water supply यानी पानी की कटौती हो रही है, और इन योर लोकेलिटी यानी आपके एरिया में। तो क्वेश्चन का मतलब समझ में आ गया कि क्या है, किसी newspaper के संपादक को आपके इलाके में बार-बार जो पानी की सप्लाई कट रही है उसके लिए एक पत्र लिखिए और उनकी समस्या को, अपनी समस्या को बताइए। तो लिखना कैसे है, देखिए बहुत सारे स्टूडेंट गलती यही करते हैं, उनको तरीका नहीं, पुराना तरीका छोड़िए मेरे दोस्त, या नया तरीका क्या है उसको समझिए। लिखना क्या है, ये तो रहा क्वेश्चन। अब आपको इसमें इस तरफ ध्यान दीजिएगा कि सबसे पहले यहां पर सेंडर का एड्रेस, सेंडर बोले तो जो उस पत्र को भेज रहा है, आप पत्र लिख रहे हैं तो आपका एड्रेस ऊपर मेंशन होना चाहिए। हमारा एड्रेस है मऊ आयमा प्रयागराज, सो हमने मेंशन कर दिया। आपने कुछ भी, आप जहां से बिलोंग करते हैं लिख दीजिए। फिर कुछ लाइन ब्लैंक से यानी कुछ लाइनें आपको यहां पर छोड़नी है, एक दो लाइन छोड़ दीजिए, है ना। और यहां पर कुछ लाइनें छोड़ने के बाद आपको डेट मेंशन करना है, ऐसे नहीं कि 4/5/2020, ऐसा कुछ नहीं।
बढ़िया तरीके से जो लिखने का सही ढंग है, यहाँ से ट्वेल्थ अप्रैल, उसके बाद यहाँ पर लिख दिए 2022 लिख दिए, कुछ भी आप लिख दीजिए, है ना, यहाँ पर इसको मेंशन कर दीजिए डेट को। उसके बाद कुछ लाइनें फिर छोड़ करके नीचे लिखना है द editor, यहाँ से, क्योंकि यहाँ ये जो एड्रेस होता है वो रिसीवर का होता है, जो आपके पत्र को प्राप्त करेगा, जो आपके पत्र को क्या होगा, पाएगा, वो होता है रिसीवर का एड्रेस। यहाँ पर लिखना है द editor, यानी आप एडिटर के लिए पत्र लिख रहे हैं तो एडिटर, उसके बाद यहाँ पर उसका हिंदुस्तान टाइम्स, ये न्यूज़पेपर है, आप दैनिक भास्कर, दैनिक जागरण, अमर उजाला, कोई भी लिख दीजिए। और यहाँ पर न्यू दिल्ली पिन कोड लिखना चाहते हैं लिख दीजिए। तो ये रहा क्या है, रिसीवर का एड्रेस। अब कुछ लाइन छोड़ दीजिए, एक लाइन छोड़िए, ज़्यादा नहीं। उसके जस्ट नीचे सब्जेक्ट, विषय क्या है, तो भाई साहब विषय क्या है, विषय ये है दोस्तों कि प्रॉब्लम ऑफ water supply, पानी की जो है समस्या है ना, आपके इलाके में पानी की जो सप्लाई है वो कट रही है, तो लिखना है प्रॉब्लम ऑफ water supply, ये हो गई समस्या। अब लिखेंगे डियर सर या रिस्पेक्टेड सर, ध्यान से समझिएगा। अब यहां से डियर सर कामा लगाइए, अब यहां से मेन कहानी शुरू होती है और ध्यान से समझना, आज हम आपको ऐसा ट्रिक बताएंगे। यहां से अगर water supply के स्थान पे इलेक्ट्रिक सप्लाई, हालांकि ये एग्जाम में आपकी 2022 में पूछा गया क्वेश्चन था, लेकिन यहां पर water supply के स्थान पे अगर इलेक्ट्रिक सप्लाई आएगा आ गया तो आप सेकंडों में, चुटकियों में बस इसमें थोड़ा सा परिवर्तन कर देंगे, बन जाएगा। तो वही हमें आज सीखना है। लिखेंगे क्या, एकदम सिंपल, इससे आसान तरीका मैं गारंटी के साथ कह रहा हूं आपको कहीं नहीं मिलेगा, है कि I am a residence of Anand Vihar Prayagraj. देखिए I am, एकदम सिंपल वर्ड का यूज करना है कि I am a residence, मैं निवासी हूं ऑफ आनंद विहार। आनंद विहार एक कॉलोनी का नाम है, ठीक ना, एक क्या है आपके इलाके में कोई कॉलोनी है, और प्रयागराज, मैं प्रयागराज से बिलोंग करता हूं तो हम प्रयागराज के लिख दिए, आप जहां से बिलोंग करते हैं लिख सकते हैं कि I am a residence of Anand Vihar Prayagraj, कि मैं प्रयागराज के आनंद विहार का एक निवासी हूं, है ना, मैं प्रयागराज के आनंद विहार का निवासी हूं। I am writing a letter to show you problems about frequent breakdown of water supply in our locality. तो इसमें लिखना क्या कि I am writing a letter, कि मैं एक पत्र लिख रहा हूं, टू शो यू, आपके ये दिखाने के लिए, मैं आपको यह दिखाने के लिए एक पत्र लिख रहा हूं। क्या दिखाने के लिए, problem, problems about frequent breakdown of water supply in our locality, यानी हमारे इलाके में बार-बार जो पानी की कटौती हो रही है उस समस्या को आपको मैं बताना चाहता हूं। वही कह रहा कि I am writing a letter, कि मैं एक पत्र लिख रहा हूं, to show you problem about frequent, Breakdown of water supply की बार बार बिजली की, बार बार सॉरी बार बार पानी की जो कटौती है उस समस्या को आपको दिखाना चाहता हूं इन अवर लोकेलिटी, यानी हमारे इलाके में, यानी हमारे इलाके में जो बार बार पानी की कटौती हो रही है, क्या है water supply में क्या है कटौती हो रही है, उसी समस्या को मैं आपको दिखाना चाहता हूं, यानी बताना चाहता हूं। फिर आगे कह रहा है कि कहाँ गया भाई साहब, ये रहा कि we are in a difficult situation, हम बहुत ही क्या है, वी आर हम हैं, इन ए डिफिकल्ट, डिफिकल्ट का मतलब क्या होता है, बहुत कठिनाई में, और सिचुएशन स्थिति, यानी हम बहुत ही कठिनाई मतलब कठिन परिस्थितियों में हैं। We are in a in a difficult situation, हम क्या है इस समय बहुत ही बड़ी मुसीबत में हैं या बहुत ही कठिन परिस्थितियों में हैं। आगे है कि आगे कह रहा है कि people has to face many difficulties due to frequent breakdown of water supply. People has to face many difficulties, लोगों को बहुत कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है कि है, देखो ड्यू टू फ्रीक्वेंट ब्रेकडाउन, बार बार कटौती होने से ऑफ water supply, यानी लोगों को बार बार पानी की कटौती होने के कारण बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है कि भाई साहब हमारे इलाके में जो लोग हैं वो बार बार पानी की कटौती से तंग आ चुके हैं, है ना। तो वही कह रहा है कि पीपल हैज टू फेस, लोगों को सामना करना पड़ रहा है मेनी डिफिकल्टीज, बहुत सारी कठिनाइयों का, ड्यू टू ब्रेकडाउन, ब्रेक मतलब फ्रीक्वेंट ब्रेकडाउन, यानी बार बार कटौती होने से किसके, ऑफ water supply, यानी पानी सप्लाई के। तो हमारे इलाके के लोगों को क्या हो रहा है कि बार बार water supply के कटने से बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। आगे है, फिर नीचे कुछ लाइन छोड़ करके आपको लिखना है, एक दो लाइन लिखना है कि I want you to publish, मैं ये चाहता हूं कि मैं ये चाहता हूं यू टू पब्लिश, कि आप इस चीज़ को उजागर करिए, इस चीज़ को क्या लोगों के सामने लाइए, दिस थिंग यानी इस चीज़ को, यानी हमारी समस्या को, इन योर newspaper, अपने अखबार पत्र में। क्या करिए कि मैं चाहता हूं कि आप हमारी समस्या को अपने अखबार के माध्यम से पब्लिश कर दीजिए, इसे लोगों तक पहुंचा दीजिए, उजागर करिए, सो ताकि, है ना, सो दैट भी लिख सकते, कोई दिक्कत नहीं। So water supply department could take any action, ताकि जो water supply डिपार्टमेंट है, यानी जो क्या है जल निगम विभाग होता है, वो क्या कर सके दोस्तों, कुड टेक एनी एक्शन, कोई जल्द से जल्द कोई क्या है एक्शन ले सके, यानी इस पर कोई विचार कर सके, है ना। इसीलिए कह रहा है कि मैं चाहता हूं कि आप इस चीज को अपने अखबार पत्र में मेंशन करिए, ताकि जल्द ही क्या करे कि water supply डिपार्टमेंट इस चीज पर कोई एक्शन ले सके। इसके नीचे एक लाइन लिखना है, जगह नहीं थी इसलिए ऊपर लिख दिया, जस्ट इसी के नीचे लिखना है कि I shall be eagerly waiting for the action to be taken. और मैं क्या, आई शैल बी ईगरली, मैं उत्सुक उत्सुक रहूँगा, मैं बहुत ज़्यादा इच्छुक रहूँगा इस चीज़ के लिए। वेटिंग यानी मैं इंतज़ार कर रहा हूँ for the action to be taken, कि जल्द ही इस पर कोई क्या है एक्शन लिया जाए। यानी मैं बहुत ज़्यादा विनम्रता से, बहुत ज़्यादा उत्सुकता से इस चीज़ का इंतज़ार करूंगा कि जल्द से जल्द हमारी समस्याओं पर क्या है कोई एक्शन लिया जाए। और नीचे लिखना क्या है कि थैंक यू, है ना। क्या है भाई साहब, आप पत्र लिख रहे हैं तो उनको जाहिर सी बात धन्यवाद करना बनता है, तो थैंक यू लिखेंगे। और नीचे yours faithfully, yours faithfully, yours obediently कभी नहीं लिखेंगे। आज्ञाकारी थोड़ी ना, आप आज्ञा, आज्ञाकारी नहीं लिखेंगे कि आपका आज्ञाकारी, नो। योर्स फैथफुली यानी आपका हितकारी या सिंसियरली लिख सकते हैं, सिंसियरली, ठीक ना। योर्स फैथफुली एक्स वाई जेड। बस पूरा का पूरा लेटर फिनिश हो गया और दस नंबर आपकी झोली में हो गए। अब यहां से बात आती है कि यहां पर जो water supply है, अगर आ गया electric supply, then what to do, then हमें क्या करना है, तब क्या करेंगे, कोई दिक्कत नहीं। अब की बार water supply आया था तो हो सके अब की बार टपक पड़े इलेक्ट्रिक सप्लाई। तो मेरे दोस्त पूरी पिक्चर यहां से यहां तक सेम, नो चेंजिंग। जहां पर प्रॉब्लम ऑफ water supply वहीं पर प्रॉब्लम ऑफ इलेक्ट्रिक सप्लाई, देन आपको मेंशन पूरा का पूरा करना है। लेकिन जहां frequent breakdown of water supply तो frequent breakdown of electric supply, और नीचे भी आइए जहां पर ये water supply वहां पर इलेक्ट्रिक सप्लाई, ये पूरा का पूरा चीज आपको यहां पर जो water supply डिपार्टमेंट तो यहां पर इलेक्ट्रिक सप्लाई डिपार्टमेंट, बाकी पूरी पिक्चर खत्म। जहां जहां वाटर है वहां वहां इलेक्ट्रिक लिख दीजिए, पूरा लेटर तैयार हो गया। इसके अलावा और इस पे देखिए जो वेस्ट यानी जो कूड़ा करकट का ढेर आपके इलाके में लग रहा है उसके लिए भी बताएंगे, उससे रिलेटेड तीन और लेटर भी तैयार हो जाएंगे। तो डोंट वरी, आपके लिए जितने इंपॉर्टेंट लेटर हैं सबका हम पोस्टमार्टम करके छोड़ेंगे। सो आई होप कि ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्यार से एक लाइक कर देना, और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे इस यूट्यूब फैमिली का एक हिस्सा बन जाए। मिलते हैं किसी और मज़ेदार टॉपिक के साथ। Love you, bye bye, take care.